नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बढ़िया चल रही होगी। दोस्तों आज हम लोग SSC MTS, जैसा कि आप सभी लोग यहां पर जानते होंगे, SSC MTS के पेपर के लिए हम लोग इंग्लिश और जीके के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है दोस्तों कि SSC MTS का जो पेपर है वो आप लोगों का पेपर 2 मई से शुरू होने वाला है। आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों, आपका पेपर जो है 2 मई से शुरू होने वाला है। आपके पेपर में किस तरीके से, किस टाइप से, कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। लेकिन मैं सबसे पहले आप लोगों से बात करना चाहता हूं, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? क्या आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? क्या मेरी वॉइस बिल्कुल क्लियर है? आप लोग मुझे बता दीजिए। तो मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्लिश और जीके के क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं, और अगर ये क्लास आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपनी क्लास को मिलकर शेयर कीजिएगा और अपनी क्लास को मिलकर आप लोग जो है सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज की अपनी इस क्लास को, और देखते हैं आज का पहला सवाल। पहले सवाल में आप लोगों को खाली जगह भरनी है, रिक्त स्थान भरना और बताना है कि आप लोगों का सही जवाब क्या होगा। उद्यान के कुछ हिस्सों में अब घास का अच्छा आवरण है। स्प्रॉलिंग मतलब होता है फैलाव। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बड़े क्षेत्र में फैले होना। बात समझ में आ रही है? नहीं सर, नहीं आ रही है। आवाज नहीं आ रही है? <laughs> नहीं आ रही है? अच्छा, मुझे तो आ रही है। स्प्रॉलिंग मतलब होता है बड़े क्षेत्र में फैला होना। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? बड़े क्षेत्र में फैला होना। स्प्रॉलिंग मतलब होता है बड़े क्षेत्र में फैला होना। स्ट्रोक, स्ट्रोकिंग का मतलब क्या होता है? स्ट्रोकिंग मतलब होता है पथ पाकर, स्ट्रोक करना, यानी दोस्तों यहाँ पर पथ पाकर। स्ट्रेच मतलब होता है खींचना, स्ट्रेच मतलब होता है खींचना। स्लॉचिंग, स्लॉच, स्लॉच मतलब होता है झुकना। स्लॉच मतलब क्या होता है? स्लॉच मतलब होता है झुकना होता है। ठीक है बॉस। तो कहने का मतलब क्या है दोस्तों? कहने का मतलब दोस्तों ये है कि अब ठीक है ना, रिच कवर ऑफ ग्रास, हमारे गार्डन के एक बड़े हिस्से में, हमारे गार्डन के एक बड़े हिस्से में जो है दोस्तों यहाँ पर घास फैली हुई है, तो स्प्रॉलिंग आ जाएगा। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा स्प्रॉलिंग। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका स्प्रॉलिंग होगा। तो जिनका भी आंसर स्प्रॉलिंग आ रहा है बिल्कुल राइट है, सही जवाब होगा ए।
Select the most appropriate option to fill in the blanks. अब आप लोगों को क्या करना है, अब आपको खाली जगह भरनी है। Sales blank from day to day. अब जो सेल है मतलब बिक्री, बिक्री जो है दिन ब दिन होती रहती है। आज तुम देखोगे मोट का सोना जो है आज आपका पचास हज़ार में है, कल देखोगे इक्यावन हज़ार में होगा, फिर परसों अड़तालीस हज़ार में हो जाएगा। ऐसी चीज़ें जो घटती बढ़ती रहती है इसको क्या बोलते हैं? स्विंग हो रही हैं, स्विंग झूला झूल रही हैं, रोटेट घूम रही हैं, रिवॉल्व रिवॉल्व हो रही हैं, या फ्लक्चुएट ऊपर नीचे होती हैं। बिक्री जो है दोस्तों, सेल्स दिन बार दिन घटती बढ़ती रहती है, ऊपर नीचे होती रहती है, फ्लक्चुएट होती है। फ्लक्चुएट मतलब क्या होता है मोटकी? फ्लक्चुएट मतलब होता है आपका ऊपर नीचे होना। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऊपर नीचे होना। ओके, तो जिनका भी आंसर आ रहा है ऊपर नीचे बिल्कुल राइट है, करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्लक्चुएट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, select the most appropriate antonym of the given word. अब आप लोगों को यहाँ पर एंटोनियम बताना है, क्या हो जाएगा? ऑगमेंट। ऑगमेंट का एंटोनियम क्या होगा जल्दी से बताइए। भाई जिन दोस्तों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया है एक बार फटाफट से क्लास को शेयर कर दीजिए जिससे कि सभी लोग आ जाएं। ऑगमेंट मतलब होता है बढ़ाना, ऑगमेंट मतलब क्या होता है? बढ़ाना होता है। एक्सटेंड मतलब होता है विस्तार करना, एक्सटेंड मतलब विस्तार करना। डिमिनिश मतलब होता है कम करना। एक्सपांड मतलब भी होता है दोस्तों विस्तार करना। स्प्रेड मतलब होता है फैलाना, स्प्रेड मतलब क्या होता है? फैलाना होता है। तो ऑगमेंट, ऑगमेंट मतलब होता है बढ़ाना। ऑगमेंट मतलब क्या होता है? ऑगमेंट मतलब होता है बढ़ाना। और डिमिनिश, डिमिनिश का मतलब होता है कम करना। तो उल्टा बताना है, एंटोनियम बताना है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा डिमिनिश। करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा डिमिनिश हो जाएगा। तो जिनका भी आंसर डिमिनिश आ रहा है बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है ना दोस्तों। फैन चल रहा है, फैन की आवाज़ तो नहीं आ रही है क्लास में, एक बार मुझे बताना जरा दोस्तों, ठीक है ना। इस समय हम सेटअप अपना थोड़ा बदल रहे हैं, तो हमारे कमरे में जो है पंखा चल रहा है। क्या आप लोगों को फ़ैन की वजह से दिक्कत हो रही है? एक बार मुझे बता दीजिए। क्या आप लोगों को फ़ैन की वजह से क्लास में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है? मुझे सुनने में कोई दिक्कत हो रही है मुझे बता दो, मैं फ़ैन बंद कर दूंगा, मैं गर्मी में बैठ के आपको पढ़ाऊँगा, ठीक है। अब देखो आपका क्वेश्चन आपके सामने है, select the option, select the option that will improve the underlined part of the given sentence. In case no improvement is needed select no improvement.
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने इस लायक मुझे समझा। ठीक है, नहीं आ रही आवाज़, बहुत शुक्रिया आपका। बस मेरी आवाज़ सुनिए, बस मेरी आवाज़ आपको सुनाई दे, मैं जो पढ़ाऊँ वो समझ में आए, बाकी कुछ सुनाई ना दे। तो preparing children, preparing children uncertainties keep them in readiness to face challenges. बताइए, तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, चौथा सवाल क्या है? देखो दोस्तों, कीप्स है, preparing children uncertains, uncertainties keeps them, keeps them in readiness to face challenges. तो दोस्तों यहाँ पर सब्जेक्ट आपका, बहुत सारे बच्चे सोचेंगे चिल्ड्रन है ना, आपका सब्जेक्ट चिल्ड्रन नहीं है दोस्तों, प्रिपेयरिंग सब्जेक्ट है, और प्रिपेयरिंग के अकॉर्डिंग आपका कीप्स आ जाएगा, प्रिपेयरिंग के अकॉर्डिंग आपका कीप्स आ जाएगा, इसलिए मेरे भाई सही जवाब हो जाएगा नो इम्प्रूवमेंट। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा नो इम्प्रूवमेंट। ठीक है, तो जिन मेरे लाडलों का आंसर सी आ रहा है बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर हो जाएगा सी। मतलब पता है आपको क्या है, आप यहाँ पर देख सकते हो सब कुछ बिल्कुल क्लियर है, पानी की तरफ आपके लिए बिल्कुल साफ है। बात समझ में आ रही है आपको? तो बच्चों को तैयार करना, अनिश्चितताओं का सामना करने के लिए उन्हें तैयार करना चुनौती भरा होता है। बच्चों को अनिश्चितताओं के साथ तैयार करना उन्हें चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रखता है। तो यहाँ पर दोस्तों तैयार करने की बात हो रही है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नो इम्प्रूवमेंट। अब देखो ए बी सी डी को सीक्वेंस में लगाना है मेरे प्यारे मित्रों। अब आपको क्या करना है, ए बी सी डी को एक सही सीक्वेंस में लगाना और बताना है सही जवाब आपका क्या होगा। ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर आप लोगों का डी होगा। चलिए बताइए। देखो, an old mouse who was wise enough to keep his distance whispered to a friend, many a bag uh, have I seen in my day, but never one with a cat's head. She hoped that the mice would be no longer be afraid to come here, come near her. A cat grown feeble with age and no longer able to hunt mice, as she once did, through to herself how she might entice them within reach to her paw. और क्या रखा आपको? Thinking that she might pass herself off for a bag or for a dead cat at least, she suspended herself by the hind legs from a peg.
बताओ भाई इसमें क्या लगता है? देखो फिफ्थ क्वेश्चन की बात करेंगे तो राइट आंसर हो जाएगा C A D B. Right answer आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सी ए डी बी। सबसे पहले दोस्तों एक बिल्ली है, एक बिल्ली बहुत ही कमज़ोर हो रही है क्योंकि उम्र के साथ साथ जो है अब वो चूहों का शिकार नहीं कर सकती, अब वो चूहों का फुर्तीले तरीके से शिकार नहीं कर सकती। एक बार की बात है, उसने क्या किया, अपने आप को ऐसे शो किया, she might entice them within reach of her paw. अब वो अपने पंजों से चूहों को नहीं पकड़ सकती, ओके ना, अब वो अपने पंजों से चूहों को नहीं पकड़ सकती है। और एक चूहा है दोस्तों जो बहुत होशियार है, एक चूहा है दोस्तों आप लोगों का जो बहुत ज़्यादा आप लोगों का होशियार है और वो बिल्कुल दूर रहता है इन सब चीज़ों से। Many a bag have I seen in my day but never one with cat's head. तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो सही जवाब क्या हो जाएगा, C A D B. Next question आपके सामने है, please do your work properly, please do your work properly. आपको इसको चेंज करना है पैसिव में, तो प्लीज़ लगा रहे हो, प्लीज़ का मतलब हम लोग किसी से रिक्वेस्ट करते हैं। You are requested to do your work properly, you are requested to do your work properly. आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, क्योंकि प्लीज़ लगा के करें please open the door, okay ना, तो you are requested to open the door. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा ए होगा। Select the most appropriate synonym of the given word. अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आप लोगों को सिनोनिम बताना है, सेलिब्रेट करना है। सेलिब्रेट का सिनोनिम क्या हो जाएगा, चलो बताओ। सेलिब्रेट का सिनोनिम क्या हो जाएगा, जश्न मनाना। सेलिब्रेट का मतलब क्या होता है, सेलिब्रेट का मतलब होता है दोस्तों यहाँ पर जश्न मनाना। सेलिब्रेट का मतलब होता है दोस्तों यहाँ पर जश्न मनाना। पब्लिश, पब्लिश मतलब होता है दोस्तों किसी चीज़ को प्रकाशित करना। पब्लिश का मतलब क्या होता है, पब्लिश मतलब होता है प्रकाशित करना। ऑनर, ऑनर मतलब होता है सम्मान। ह्यूमिलिएट, ह्यूमिलिएट करना किसी को दोस्तों यहाँ पर अपमानित करना, ठीक है ना, यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, अपमानित करना। सर्कुलेट, सर्कुलेट का मतलब होता है प्रसारित करना। सर्कुलेट का मतलब क्या होता है दोस्तों, प्रसारित करना, फैलाना। बात समझ में आ रही है।
सर्कुलेट का मतलब क्या होता है? सर्कुलेट का मतलब होता है दोस्तों यहाँ पर फैलाना। बोलो भाई, समझ में आ रहा है? सभी से मेरा निवेदन है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपनी क्लास को मिलकर शेयर करते रहिए, अपनी क्लास को मिलकर आप लोग जो है एक बार फटाफट से सपोर्ट कर दीजिए। चलो भाई, तो सेलिब्रेट का सही जवाब क्या हो जाएगा? सेलिब्रेट का हो जाएगा सार्वजनिक रूप से सम्मान, जश्न मनाना या सम्मान देना। सम्मानित करने में तो हम किसी का जश्न ही तो मनाते हैं, सम्मानित करते हैं। सर आवाज़ जो है साफ नहीं आ रही है, एक बार मैं चेक कर लूँ आवाज़ कैसी आ रही है।
फटाफट से सपोर्ट कर दीजिए। चलो भाई, तो सेलिब्रेट का सही जवाब क्या हो जाएगा? सेलिब्रेट का हो जाएगा सार्वजनिक रूप से सम्मान।
वही है ना, अभी सेटअप थोड़ा सा चेंज किया है तो आवाज़ में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही होगी। तो जिनका भी आंसर आ रहा है ऑनर, बिल्कुल राइट है। मैंने पंखा भी बंद कर दिया है, ठीक है ना, आवाज़ क्लियर नहीं तो मैंने फ़ैन भी क्लोज कर दिया है। तो जिनका भी आंसर आ रहा है बी, बिल्कुल राइट है। Select the most appropriate option to substitute underline segment. The in the given sentence if no substitution is required, select no substitution. चलिए बताइए, द फर्नीचर इज रेडी. दोस्तों the furniture is ready to be delivered. तो यहाँ पर आपको बताना है सेंटेंस इंप्रूवमेंट का केस है, परफेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा। इसमें कोई गलती नहीं है। द फर्नीचर के साथ इज आएगा, आर नहीं आएगा, ये गलत। हैज भी नहीं आएगा दोस्तों। फर्नीचर जो है डिलीवर होने के लिए बिल्कुल तैयार है। फर्नीचर, आवाज़ बढ़ा लूँ मैं, ठीक है ना, आवाज़ बच्चे कह रहे हैं सर थोड़ा सा साउंड बढ़ाइए, अभी मैं फ्रीक्वेंसी बढ़ा देता हूँ, ठीक है। आवाज़ बहुत स्लो आ रही है, चलो मैं टेन डेसिबल कर दूँ आवाज़, ओके ठीक है, बता दीजिएगा। हेलो एवरीवन, अब आवाज़ क्लियर है, थोड़ी सी और बढ़ा दूँ, दस रखूँ कि पंद्रह रखूँ अपनी आवाज़ को। चलिए अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने है। Select the option that express the given sentence in reported speech. तो अब आपको बताना है सही जवाब क्या होगा। I will see you later she said. उसने कहा मैं तुमसे दोबारा मिलूंगी या तुम्हें दोबारा देखूंगी। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा नाइन क्वेश्चन का, सी सेड that. तो सबसे पहले सी सेड that आ जाएगा, फिर आई का चेंज होगा दोस्तों शी, सब जगह सी आ रहा है। फिर विल नहीं आएगा, विल की जगह पर वुड हो जाएगा, वुड वुड।
अब वुड के बाद आप लोगों की जो है दोस्तों बी नहीं आएगा, वुड के बाद बी नहीं आएगा, नॉर्मल आएगा सी मी लेटर। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो जिनका भी क्लास में आंसर सी आ रहा है बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। ठीक है ना। सेटअप भाई चेंज कर रहे हैं ना, तो जगह परिवर्तित कर रहे हैं, इसलिए आपको दिख नहीं रहे हैं। अभी मैं घर से ही वीडियो को शूट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर तो वो कैमरा वगैरह है नहीं, वो ऑफिस में ही है। अभी हम लोग चेंज कर रहे हैं ना, अपना सेटअप चेंज कर रहे हैं, इसलिए आपको थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। एक बार सेट हो जाए फिर आपको जो है क्लास सही से कराएंगे। अ लार्ज केज बिल्डिंग और इंक्लोजर टू कीप बर्ड्स। दोस्तों पक्षियों को रखने की जो जगह होती है उसको क्या बोलते हैं? पक्षीशाला। क्या बोलते हैं? पक्षीशाला। चिड़िया को रखने का स्थान, चिड़िया को रखने का स्थान अवियरी। अवियरी, अवियरी मतलब होता है पक्षीशाला। अवियरी का मतलब क्या होता है? अवियरी का मतलब होता है पक्षीशाला। बिल्कुल सब आपका ही टाइम है, हम भी आपके हैं, समय भी आपका है। थोड़ा क्या मैं पूरा ही टाइम दे रहा हूँ। तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? पक्षीशाला हो जाएगा। दोस्तों मेरा आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपनी क्लास को मिलकर आप लोग शेयर करें, अपनी क्लास को मिलकर आप सभी लोग जो है सपोर्ट ज़रूर करें। ठीक है मेरे भाईजान, आगे बढ़ें। अब देखिए आपका अगला question, go easy on something. Go easy on something, perfect answer आपका क्या होगा बताइए। <laughs> ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। तो सीने में आग लगाए रखना और तुम पढ़ते रहना। किसी चीज की कम मात्रा का इस्तेमाल करना। गो इजी ऑन समथिंग का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी चीज की, इसका मतलब क्या होता है दोस्तों यहाँ पर, किसी चीज की कम मात्रा का इस्तेमाल करना, किसी चीज की कम मात्रा का इस्तेमाल करना। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? इलेवेंथ क्वेश्चन का आएगा use only a small amount of. सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा use only a small amount of. तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों ए बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए।
The following sentence has been divided into parts. One of them may contain an error. Select the part that contains the error from the given option. If there is no error, select no error. They have lived in this apartment since 10 year. मैंने दोस्तों आपको एक गोल्डन रूल पढ़ाया था, आप लोगों ने पढ़ा होगा। जिन बच्चों ने मेरी गोल्डन रूल वाली क्लास नहीं देखी है, एक बार हमारी गोल्डन रूल्स वाली क्लास देख लीजिएगा। जैसे मैंने आपको पढ़ाया था सिंस कहाँ पर आता है और फॉर कहाँ पर आता है। सिंस आता है एग्जैक्ट टाइमिंग के लिए, सिंस आता है दोस्तों आपका एग्जैक्ट टाइमिंग के लिए, और फॉर आता है पीरियड ऑफ टाइम के लिए, पीरियड ऑफ टाइम के लिए, जिसको हम काउंट कर सकते हैं। अब देखो 10 साल लिखा है, अब यहाँ देखो क्या लिखा है, 10 साल। कहो एक, एक साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6 साल, 7 साल, 8 साल, 9 साल, 10 साल, गिन ले रहे हैं। मतलब जिनको गिनती कर सकते हैं दोस्तों, जिनकी गिनती कर सकते हैं, जिनको काउंट कर सकते हैं वहां पर फॉर आता है, और जिसको गिन नहीं सकते वहां पर सिंस आता है। बस ऐसे याद रखो। तो सिंस के प्लेस पर आपका क्या आ जाएगा, फॉर आ जाएगा। तो गलती कहाँ पर है, गलती आपके ऑप्शन नंबर ए में है। तो जिन दोस्तों का आंसर ए आ रहा है बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा ए होगा। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन क्या है। The following sentence has been divided into parts, one of them contains an error, select the parts that contains the error from the given option. चलो बताओ सही जवाब क्या होगा। हम्म, Chetan Bhagat. The construction of new business school is led to a sudden rise of population in our area. देखो दोस्तों यहाँ पर is led to के प्लेस पर क्या हो जाएगा, हैज लेड टू हो जाएगा। हम्म, मुखड़ा दिखा दो, इशू ठीक कर दो, हम आपके बालक हैं, कोई गैर नहीं। बिल्कुल आप हमारे बालक हो, कोई गैर नहीं, आप तो हमारे अपने हो। तो इज के प्लेस पर हैज लगा दो, इज के प्लेस पर आप लोग हैज लगा दो, राइट आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा। बस नेट लग जाए अभी, अभी हमारे यहाँ जो सेटअप लग रहा है ना, तो एक बार सेटअप पूरा हो जाए, नेट वगैरह लग जाए, फिर आपके लिए लाइव आएंगे। अभी तो बस जैसे तैसे करके आपको क्लास करवा रहे हैं ताकि छुट्टी ना हो। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए मेरे प्यारे लाडलो। Select the incorrectly spelled word, select the incorrectly spelled word. आपको यहाँ पर बताना है कौन सी स्पेलिंग गलत है, डिप्रेस, पिटी, विविडली, और आपको क्या दिया गया, सोबराइटी। चलो बताओ कौन सी स्पेलिंग आप लोगों की गलत है ना? विविडली होता है दोस्तों। गलती किसमें है? गलती आप लोगों की है। सर मेरा फॉर्म एक्सेप्ट हो गया, ऑल द बेस्ट, ये तो होना ही था, ठीक है। शुक्रिया भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। बस अब कामयाब भी हो जाना, जैसे फॉर्म आप लोगों का स्वीकार हो गया है, वैसे ही हमारी ईश्वर से यही कामना है कि मेरी क्लास में जो भी बच्चे दिल से पढ़ते हैं, मेहनत करते हैं, जो सच्ची लगन से ईमानदारी से पढ़ रहे हैं, एक एक क्लास देख रहे हैं, कोई भी क्लास जिन्होंने मिस नहीं करी है, शुरू से लेकर एंड तक सब कुछ देखा है, सब कुछ पढ़ा है, ईश्वर उनको कामयाबी जरूर देना जिन्होंने मेहनत करी है, ठीक है ना। सब सबकी जायज़ मुराद पूरी हो, सबकी जो है जायज़ मुरादें पूरी होनी चाहिए। डिप्रेस मतलब होता है उदास। डिप्रेस मतलब क्या होता है दोस्तों? डिप्रेस मतलब होता है दोस्तों उदास। पिटी, पिटी मतलब होता है दोस्तों पवित्रता। पिटी मतलब क्या होता है? पिटी मतलब होता है पवित्रता। सॉवरेनिटी का मतलब क्या होता है? सॉवरेनिटी, संप्रभुता। सॉवरेनिटी का मतलब क्या होता है? तो ध्यान दीजिएगा, तो जिनका भी आंसर आ रहा है संप्रभुता बिल्कुल राइट है। अच्छा, इसकी स्पेलिंग होती है V B V V V V, ये बी वी वाला बी वी नहीं है, ये मंगेतर वाला वी वी है, विविडली, डी एल वाई। ओके, तो जिनका भी आंसर आ रहा है विविडली बिल्कुल राइट है। विविडली का मतलब आपका क्या होता है? स्पष्ट रूप से। ओके, विविडली का मतलब क्या होता है? स्पष्ट रूप से, स्पष्ट रूप से। तो जिनका भी क्लास में आंसर सी आ रहा है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डेबिलिटेट। डेबिलिटेट का मतलब क्या होता है? कमजोर होना। डेबिलिटेट का मतलब क्या होता है? डेबिलिटेट का मतलब होता है दोस्तों यहाँ पर कमजोर होना, और कमजोर होना को बोलते हैं वीकेन। कमजोर होना को क्या बोलते हैं? वीकेन बोलते हैं। जिनका भी आंसर आ रहा है वीकेन बिल्कुल राइट है। स्पिक एंड स्पैन, इसका मतलब क्या होता है? साफ सुथरा। बताओ भाई सही जवाब क्या होगा? ईडियम का मतलब बताना, जल्दी से बताइए। अभ्यांक तुम बस खाली बातें कर रहे हो, खाली मैं देख रहा हूँ। हयाती भी बस लगी हुई है यहाँ पर बातें करने में, ना अभ्यांक को पढ़ना है ना हयाती को पढ़ना है। तुम लोगों का पेपर नहीं है क्या? तुम लोगों की बद, तुम लोगों के बदली क्या मुझे पेपर देने जाना है, ये बताओ। है भाई सारी तैयारी हो गई तुम लोगों की? कितना बातें करते हो हैं?
थोड़ा बहुत हम जो पढ़ा रहे हैं उसमें भी जरा पढ़ लो, आंसर दे लो, अच्छा लगेगा, मेरे दिल को सुकून होगा। तुम लोग मेरे दिल को सुकून पहुंचने की जगह दिल में दर्द पैदा कर रहे हो। तो जिनका भी आंसर आ रहा है नीट एंड क्लीन, बिल्कुल राइट है। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा नीट एंड क्लीन। तो जिनका भी आंसर आ रहा है सी, बिल्कुल राइट है। अब देखो आपका अगला question, select the most appropriate antonym of the given word. आपको यहां पर एंटोनियम बताना, वेवर। वेवर का मतलब होता है लहराना। सर एमटीएस प्री में सिर्फ मैथ और रीजनिंग है, वो भी खाली क्वालिफाई करनी है, सिर्फ क्वालिफाई करनी है। तो जिनका भी आंसर आ रहा है मेरे प्यारे मित्रों, ध्यान दीजिएगा, वेरी गुड। तो इसका हो जाएगा आपका एंटोनियम है स्टेडी हो जाएगा। Ready steady go, ready steady go. Steady मतलब होता है स्थिर होना, स्थिर होना। और वेवर, वेवर मतलब होता है लहराना। जैसे बाल नहीं लहराते हैं, आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों, जैसे नॉर्मल लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, आप लोगों ने देखा होगा जो खतरनाक होती हैं, जो खतरनाक होती हैं दोस्तों, उनके बाल किस तरीके से लहरा रहे होते हैं, पूरे चेहरे पर दोस्तों लहरा रहे होते हैं। बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है ना? तो वही चीज़ है दोस्तों। और स्टेडी का मतलब होता है स्थिर। अब लड़के लोग क्या करते हैं, अपने बालों में जेल लगाकर स्थिर कर लेते हैं। तो ये जो बाल हैं दोस्तों यहाँ पर चुड़ैल के, ये लहरा रहे हैं, इसको वेबरिंग बोलेंगे। स्टेडी मतलब होता है स्थिर। जैसे कि लड़क-, लड़कों के बाल देखोगे इस तरीके से होते हैं, बिल्कुल स्थिर, ठीक है ना, स्थिर होते हैं, बिल्कुल स्टेडी। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा स्टेडी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। अब आपको ए बी सी डी में दोस्तों यहाँ पर सही तरीके से लगाना है, ए बी सी डी में यहाँ पर सही तरीके से लगाना है। इसको सीक्वेंस में मीनिंगफुल ऑर्डर में लगाइए, इसको मीनिंगफुल ऑर्डर में लगाइए। क्वालिफाई के बाद मेंस में इंग्लिश, अरे ये एक ही दिन में होगा, एक ही टाइम पर होगा, एक ही दिन में होगा, एक ही टाइम पर होगा। ओके चलो बताओ। These kinds of shark are known as obligate ram ventilators because they draw water in through their mouth and force it out through their gills. तो भाई एटीन्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, सबसे पहले आप लोगों का क्या आ जाएगा, बताओ बताओ बताओ। हम्म, it is true that type many types of shark. देखो सबसे पहले शार्क के प्रकार की बात हो रही है, सबसे पहले शार्क के प्रकार की बात हो रही है, जिनमें से एक प्रकार की शार्क को हम लोग यहाँ पर ऑब्लिगेट रैम वेंटिलेटर्स कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका रीजन दे रखा है। उसके बाद आप देखोगे ये कुछ मेथड्स यूज करती हैं, ओके ना। और बाकी अन्य टाइप की शार्क के बारे में बात हो रही है। देखो सबसे पहले ये चीज सही है, जहां पर कई प्रकार की शार्क के बारे में बात हो रही है, जिनमें से एक प्रकार की शार्क ये है जो इस मेथड का यूज करती है, और दूसरे टाइप की जो शार्क है उसके बारे में बात हो रही है। तो राइट आंसर हो जाएगा सी ए बी डी। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा सी ए बी डी। <laughs> ईशु ये जो है बहुत समझदार प्राणी हो गई है, एकदम करारा जवाब। <laughs> आ गए भिखारी मांगने के लिए भीख है, बेरोजगारों पढ़ लो। तो जिनका भी आंसर आ रहा है सी ए बी डी बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया, इसको बताइए। Select the option that can be used as one word substitution. आपको एक शब्द में उत्तर देना है। A sentimental longing for a period in the past. चलो बताओ सही जवाब क्या होगा? पुराने दिनों को याद करना, वही वाला है, इसके ऊपर गाना बना है बीते लम्हे, ठीक है ना, यानी कि पुराने दिनों को याद करना, पुराने दिनों को याद करना, वो भी क्या दिन थे, ठीक है ना, पुराने दिनों को याद करना, जब एक्स तुम्हें छोड़कर चली गई वो भी क्या दिन थे। तो पुराने दिनों को याद करने को बोलते हैं नॉस्टैल्जिया। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा नॉस्टैल्जिया। तो जिनका भी आंसर आ रहा है नॉस्टैल्जिया बिल्कुल परफेक्ट है। चलो अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। Certain, uh, select the incorrectly spelled word. आपको क्या बताना है? हाँ, आपको बताना है कौन सी स्पेलिंग आप लोगों को गलत है। सर्टेन, इमेजरी, सिक्योरिटी, कैशियर। एक स्पेलिंग गलत है दोस्तों यहाँ पर कैशियर की, बाकी सही है दोस्तों। सिक्योरिटी, इमेजरी, ठीक है ना, इमेजरी और सर्टेन। कैशियर की स्पेलिंग गलत है, C A S H cashier, I E R, cashier, ये है आपकी सही स्पेलिंग, आई ई बनेगा। क्या बनेगा दोस्तों? आई ई बनेगा। तो जिनका भी आंसर आ रहा है डी बिल्कुल परफेक्ट है। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। ठीक है बॉस, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है। अब देखो, the word archaeology comes from the Greek word arch which means ancient. Arch का मतलब है दोस्तों ancient, bank blank some archaeologist. अब यहां पर क्या आएगा दोस्तों? इवन, आल्दो, येट या स्टिल। तो आ जाएगा आल्दो, यानी कि आल्दो का मतलब क्या होता है? आल्दो का मतलब होता है यद्यपि। टिकट बेटा जो है आपके चार दिन पहले आ जाएंगे, ठीक है ना, जिस तारीख को आपकी ट्रेन होगी उससे चार दिन पहले आपके हॉल टिकट आ जाएंगे। आल्दो का मतलब होता है यद्यपि।
यद्यपि कुछ जो पुरातत्ववेत्ता हैं, देखो ना लिखा हुआ है, यद्यपि कुछ पुरातत्ववेत्ता हैं जो लिविंग कल्चर पर अध्ययन करते हैं और मोस्ट आर्कियोलॉजिस्ट कंसर्न चिंता करते हैं विद द डिस्टेंस पास्ट, प्राचीन चीजों को खोजते फिरते हैं। तो क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, यहाँ पर आर्कियोलॉजिस्ट है तो आर्कियोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा? आर्कियोलॉजिस्ट एक तो है नहीं मेरे भाई, है भाई, आर्कियोलॉजिस्ट कोई एक तो है नहीं, बहुत सारे होंगे, तो इसका देम सेल्फ्स आ जाएगा, ही का हिमसेल्फ और इट का इटसेल्फ और देम का देम सेल्फ्स। तो आर्कियोलॉजिस्ट की बात हो रही है, इसलिए आपका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसलिए परफेक्ट आंसर हो जाएगा देम सेल्फ्स। ठीक है बॉस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब यहाँ पर नाइन ट्वेंटी थ्री पर बताना है क्या हो जाएगा आपका। अरे क्या हो गया इसको, अपनी मर्जी से चलने लगता है तुम। ट्वेंटी थ्री पे बताना है क्या आ जाएगा, बताओ। ट्वेंटी थ्री पर आप लोगों का क्या आ जाएगा बताना है। पीपल हैव डग, डग up, dug up, dug ahead, dug over, dug in. तो सही जवाब क्या होगा, ट्वेंटी थ्री पर आपका आ जाएगा डग अप। डग अप मतलब होता है दोस्तों यहाँ पर लोग जो है डग अप करते हैं, खुदाई करते हैं। Monuments and collected old facts for thousand of years, हजारों साल पहले की प्राचीन चीजों को ढूँढने के लिए जो है खुदाई करते हैं। डग अप मतलब होता है खोदना। डिग की फॉर्म है दोस्तों, डिग की फॉर्म है डग, ओके ना, थर्ड फॉर्म है दोस्तों, डिग की थर्ड फॉर्म आप लोगों की डग दे रखी है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा डग अप। ट्वेंटी फोर पर देखो दोस्तों, अब हजारों साल पुरानी जो है क्या होता है, रेगुलरली, कॉमनली, ऑफन या सेल्डम, कभी कभार ऐसा होता है। तो ट्वेंटी फोर का हो जाएगा दोस्तों ये ऑफन, सही जवाब हो जाएगा often man. These people were not scholars, ये जो लोग हैं स्कॉलर्स नहीं होते हैं, but looters and grave robbers looking to make money और अप देयर प्रोफेशनल कलेक्शन। तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव पर बताओ, असेंबल कर रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं, कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं या बिल्ड कर रहे हैं। तो ये आपके स्कॉलर नहीं होते हैं, ये आप लोगों के दोस्तों यहाँ पर स्कॉलर नहीं होते हैं, ये आप लोगों के जो है स्कॉलर नहीं होते हैं, ये लूटर होते हैं जो लूटते हैं पैसा बनाने के लिए और अपने प्रोफेशनल कलेक्शन को दोस्तों बिल्डअप करते हैं। अप लगाना दोस्तों, अप के अकॉर्डिंग बिल्ड आ जाएगा, बिल्ड अप हो जाएगा। सही जवाब क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा बिल्डअप, बिल्डअप करते हैं। चलो आ गई है दोस्तों आपकी जीके, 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 जीके। निम्नलिखित में से कौन डेमोक्रेट्स एंड डिसेंटर पुस्तक के लेखक हैं? निम्नलिखित में से कौन डेमोक्रेट्स एंड डिसेंटर पुस्तक के लेखक हैं?
निम्नलिखित में से कौन डेमोक्रेट्स एंड डिसेंटर पुस्तक के लेखक हैं? राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र गुहा। सही जवाब क्या हो जाएगा? परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा रामचंद्र गुहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस वर्ष स्वतंत्र भारत ने अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीता था? हॉल टिकट कब तक आएंगे? अशोक सिरसत, मैं आपसे एक बात पूछूं बेटा, आपका किस तारीख को पेपर है ये बताओ, फिर मैं बताऊंगा आपको, मैं ही घर पे लेके आऊंगा आपके लिए। अशोक आप ये बता दो आपका पेपर किस तारीख में है। किस वर्ष स्वतंत्र भारत ने अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीता? राइट आंसर हो जाएगा 1948 में। सही जवाब क्या हो जाएगा? 1948 में। एक किताब है India Shastra reflections on the nation in our time, इसके लेखक कौन है? एक किताब है India Shastra reflection on the nation in our time, इसके लेखक कौन है? बताओ मेरे भाई। परफेक्ट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर आपका डी होगा। हाँ भैया, दोनों पेपर एक साथ में होंगे। ओके बॉस, तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 28 का? शशि थरूर। जिनका भी आंसर आ रहा है शशि थरूर बिल्कुल राइट है। सही जवाब क्या हो जाएगा? शशि थरूर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन इमेजिनरी होमलैंड पुस्तक के लेखक हैं? निम्नलिखित में से कौन इमेजिनरी होमलैंड पुस्तक के लेखक हैं? इमेजिनरी होमलैंड पुस्तक के लेखक हैं सलमान रुश्दी। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा सलमान रुश्दी। अगला क्वेश्चन देखिए, किशोर अमोनकर किस क्षेत्र से जुड़ी हैं? किशोर अमोनकर का संबंध किससे है? किशोर अमोनकर का संबंध किससे है? तो किशोरी अमोनकर का संबंध है भारतीय शास्त्रीय संगीत से। सही जवाब क्या हो जाएगा? भारतीय शास्त्रीय संगीत से। दोस्तों, बंगला या बंगाला त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? बंगाला त्योहार, बंगाला त्योहार जो है किस राज्य में मनाया जाता है? चलो बताओ। ये गारो जनजाति का सबसे बड़ा त्योहार है। बंगाला जो है, बंगाला, बंगाला जो है गारो जनजाति का सबसे बड़ा त्योहार है और ये कहाँ मनाया जाता है आपका? मेघालय में। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा मेघालय। तो जिन प्यारे मित्रों का आंसर मेघालय आ रहा है बिल्कुल राइट है। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आप लोगों का मेघालय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैतकर पेंटिंग कहाँ की आद्वितीय सांस्कृतिक प्रतीक है?
मेरे प्यारे मित्रों, पैतकर पेंटिंग आपको यहाँ पर क्या दिया गया? आपको दिया गया है पैतकर, और क्या है दोस्तों? ये पेंटिंग है। आपको राज्य बताना दोस्तों यहाँ पर किस राज्य से संबंधित है। पैतकर पेंटिंग जो है आप लोगों की झारखंड की है। सही जवाब क्या हो जाएगा? पैतकर पेंटिंग जो है आपके झारखंड की है। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा झारखंड। अच्छा, मेरा आप लोगों से एक निवेदन है कि भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। जिन दोस्तों ने अभी तक अपनी क्लास को शेयर नहीं किया है, सभी से मेरा विनम्र निवेदन है कि एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए, जिससे कि सारे लोग आप लोगों की क्लास से जुड़ सकें। सभी से मेरा विनम्र निवेदन है कि प्लीज़ एक बार अपनी क्लास को शेयर कर दीजिए, जिससे कि सभी लोग आपकी क्लास से जुड़ सकें, क्योंकि आज का जो सेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत हेल्पफुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत की सबसे लंबी एलपीजी पाइपलाइन जामनगर से कहाँ तक है? भारत की सबसे लंबी एलपीजी पाइपलाइन जामनगर से कहाँ तक पड़ती है? जामनगर से लोनी तक है। है भाई, जामनगर से लोनी तक है। लोनी गाजियाबाद यूपी में है। जामनगर बच्चे आपका गुजरात में है, अपना गुज्जू, जामनगर गुज्जू। और लोनू हमारा दोस्तों का है लोनी, लोनी हमारा जो है गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में है, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में है। भाई सही कह रहे हो, यहाँ पर इतने सारे बच्चे जुड़े हुए, लाइक किसी ने नहीं किया है। भाई क्लास को आज 200 तक जाएगा नहीं जाएगा? सभी लोगों से मेरा निवेदन है क्लास को लाइक जरूर करना और अपनी क्लास को मिलकर शेयर करना, ओके ना। कसम है तुम्हें चाहने वालों की, सभी लोग क्लास को लाइक जरूर करना, शेयर करना। ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। लगी है सीने में आग तो आ जाओ हमारे साथ, मैदान में आ जाओ BSA Tricky Classes पे। तो जिनका भी आंसर लोनी आ रहा है बिल्कुल परफेक्ट है। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। किस वंश ने महाबलीपुरम के पंच रथों का निर्माण किया? दोस्तों किस वंश ने महाबलीपुरम के पंच रथों का निर्माण किया था? तो आपका सही जवाब क्या लगी होगा? 34 क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर हो जाएगा पल्लव ने। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा पल्लव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, मुगलों के संदर्भ में कौन सा कथन गलत? मेरे प्यारे मित्रों, मुगलों के संदर्भ में कौन सा कथन गलत? गलत गलत गलत।
मुगल दरबार के इतिहासकार उन्हें एक महान रानी राजा अफरसियाब के वंशज के रूप में मानते थे, गलत। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन ऑस्कर पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय हैं? कौन ऑस्कर पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय हैं? इन्होंने गांधी जी के कॉस्ट्यूम को डिजाइन किया था। भानु अथैया तो नहीं है कहीं? सही जवाब हो जाएगा भानु अथैया। निम्नलिखित में से ऑस्कर पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन है? सही जवाब हो जाएगा भानु अथैया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार ब्रिटिश अधिकारी माइकल ओ डायर की हत्या की? निम्नलिखित में से किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार ब्रिटिश अधिकारी माइकल ओ डायर की हत्या की? माइकल ओ डायर की हत्या की उधम सिंह। आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा उधम सिंह। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, बगलिहार बांध किस नदी पर बनाया गया? बगलिहार बांध जो है आपका किस नदी पर बनाया गया? तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए होगा चिनाब। बगलिहार बांध जो है किस नदी पर बनाया गया? बगलिहार बांध बनाया गया है चिनाब नदी पर। सही जवाब हो जाएगा चिनाब नदी पर। सभी लोग 200 प्लस पर लेकर जाएंगे। प्लीज दोस्तों क्लास को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। लोकटक झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? लोकटक झील निम्नलिखित में से किस राज्य में आपकी स्थित है? बता देना दोस्तों जल्दी से। लोकटक झील निम्नलिखित में से किस राज्य में आपकी स्थित है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा मणिपुर में। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा मणिपुर। तो जिन दोस्तों का आंसर मणिपुर आ रहा है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गिर राष्ट्रीय उद्यान को किसके लिए जाना जाता है? क्या आप जानते हो गिर राष्ट्रीय उद्यान किस लिए फेमस है? पता है किसी को? गिर राष्ट्रीय उद्यान फेमस है एशियाई शेरों के लिए। पता है दोस्तों गिर राष्ट्रीय उद्यान किस लिए फेमस है? तो गिर राष्ट्रीय उद्यान फेमस है एशियाई शेरों के लिए। तो जिनका भी आंसर आ रहा है एशियाई शेर, बिल्कुल राइट है।
तुम किसी को मत करो, तुम्हारा कोई नहीं है। तुम मम्मी पापा भैया बहन को शेयर करो, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई नहीं है, बहुत लोग हैं तुम्हारे। तो जिनका भी आंसर आ रहा है एशियाई शेर बिल्कुल राइट है, ठीक है मेरे भाई। अब देखो आपका अगला क्वेश्चन, विष्णुपुर जो टेराकोटा मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, विष्णुपुर जो कि टेराकोटा मंदिरों के लिए फेमस है, राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा बताइए? राजस्थान, गुजरात, पश्चिम बंगाल, असम। बोलो भाई बोलो। तो परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पश्चिम बंगाल में है। ये कहाँ पर है आपका दोस्तों? राइट आंसर आपका हो जाएगा पश्चिम बंगाल। तो जिनका भी आंसर आ रहा है पश्चिम बंगाल बिल्कुल परफेक्ट है। जदोपटिया झारखंड राज्य में लोकप्रिय किसका एक रूप है? जदोपटिया, जदोपटिया झारखंड राज्य में लोकप्रिय किसका एक रूप है? आपका सही जवाब हो जाएगा जदोपटिया चित्रकला एक रूप है। जदोपटिया क्या है दोस्तों? जदोपटिया झारखंड राज्य में लोकप्रिय चित्रकला का एक रूप है। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा चित्रकला का एक रूप है। जदोपटिया झारखंड राज्य में लोकप्रिय चित्रकला का एक रूप है। सही जवाब हो जाएगा चित्रकला। किस वर्ष भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी ने अटल पेंशन योजना को शुरू किया था? है भाई, किसी को पता है? बताओ। निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अटल पेंशन योजना को शुरू किया था? तो 43 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 2015 में। अटल पेंशन योजना को कब शुरू किया गया? अटल पेंशन योजना को शुरू किया गया 2015 में। राइट आंसर हो जाएगा 2015। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाई गई लोमस ऋषि गुफा किस राज्य में स्थित है? मेरे प्यारे मित्रों, बौद्ध भिक्षुओं के लिए, बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाई गई लोमस ऋषि गुफा किस राज्य में स्थित है? लोमस ऋषि गुफा, तो लोमस ऋषि गुफा जो है आपकी, ये स्थित है आपकी बिहार में। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा बिहार हो जाएगा। नंदान शेरगिल बेटा ब्लॉक कर दो जिससे भी प्रॉब्लम हो रही हो। अगर आपके पास अच्छे संस्कार हैं, अच्छे मैनर्स हैं, ओके, तो उसको ब्लॉक कर दो, उसको ब्लॉक कर दो। तो जिनका भी आंसर आ रहा है बिहार, बिल्कुल राइट है। दिल्ली सल्तनत की पहली और आखिरी महिला शासक कौन थी? बस पाँच मिनट रुको, पाँच क्वेश्चन बचे हैं। मैं पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश के पढ़ाऊंगा आज और पच्चीस क्वेश्चन जीके के पढ़ाऊंगा। पच्चीस इंग्लिश, पच्चीस जीके, पच्चीस इंग्लिश, पच्चीस जीके, इस तरीके से मैं आप लोगों को क्लास करवाऊंगा, ठीक है ना।
तो दिल्ली सल्तनत की प्रथम और अंतिम महिला शासक कौन थी? दिल्ली सल्तनत की प्रथम और अंतिम महिला शासिका कौन थी? राइट आंसर हो जाएगा रजिया सुल्ताना। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आपका रजिया सुल्ताना। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों यहाँ पर रजिया सुल्ताना बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा रजिया सुल्ताना। ठीक है ना? ठीक है, बोलो भाई, यहाँ तक तो कोई समस्या नहीं हो रही किसी को भी। वीडियो को जो है लाइक ज़रूर करना, क्लास को मिलकर आप लोग शेयर करते रहिए और अपनी क्लास को मिलकर सपोर्ट करते रहिए। अगर आपने 200 प्लस किए तो मैं भी 100 क्वेश्चन आपको और कराऊंगा। अगर अपनी क्लास को आपने 200 प्लस तक पहुंचाया तो मैं अभी यहाँ पर आप लोगों को 100 क्वेश्चन अभी आप लोगों को और प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है ना, 100 क्वेश्चन अभी आपको और दूंगा, जिसकी पीडीएफ फाइल मैंने यहाँ पर जो है डाउनलोड कर ली है। अभी ये वाले क्वेश्चन मैं भी आपको और कराऊंगा। ये जो देख रहे हो ना बॉस, ये वाले क्वेश्चन, अभी मैं ये वाले आपको बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों को कराऊंगा, परेशान मत हो। निम्नलिखित राष्ट्रवादी नेताओं में से कौन देश बंधु के नाम से फेमस है? देश बंधु के नाम से कौन फेमस है दोस्तों बताइए। निम्नलिखित नेताओं में से कौन देश बंधु के नाम से फेमस है? तो 46 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी है चित्तरंजन दास। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा चित्तरंजन दास। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, 1987 में भारतीय शांति सेना आईपीकेएफ को किस पड़ोसी देश में भेजा गया? देखो डिटेल में अगर बताने पे आऊँगा तो एक क्वेश्चन में एक घंटा लग जाएगा। अगर मैं डिटेल बताने पे आऊँगा तो मैं एक क्वेश्चन में एक घंटा लगाऊंगा। इतना टाइम नहीं है कि आप एक क्वेश्चन को पढ़ें, टाइम बहुत कम है, लिमिटेड है और बहुत सारे क्वेश्चंस को पढ़ना है, इसलिए डिटेल से नहीं स्पीड से पढ़ना है, डिटेल नहीं स्पीड से, सारे क्वेश्चन को कवर करना है, सारे क्वेश्चन। तो भारतीय शक्ति सेना आईपीकेएफ को 1987 में श्रीलंका भेजा गया था। कहाँ भेजा गया था दोस्तों? श्रीलंका में भेजा गया था। आपका आंसर हो जाएगा एसएल। उस गहरी और संकरी घाटी को क्या भौगोलिक नाम दिया गया है जिसमें नदियों, हवा, बारिश, विवर्तनिक गतिविधि द्वारा अपक्षय और कटाव से निर्मित खड़ी भुजाएं? उस गहरी और संकरी घाटी को क्या भौगोलिक नाम दिया गया है जिसमें नदियों, हवा, बारिश और विवर्तनिक गतिविधियों द्वारा अपक्षय और कटाव से निर्मित खाड़ी खड़ी भुजाएं हैं?
इसको बोलते हैं वैली। सही जवाब क्या हो जाएगा? वैली हो जाएगा, यानी कि घाटी। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा घाटी होगा। ओके, चलो बॉस अब बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आप लोगों को दिया गया है, विश्व एथलेटिक्स के मुताबिक 2022 में ट्रैक एंड फील्ड क्षेत्र में सबसे ज़्यादा लिखे जाने वाले खिलाड़ी कौन है? सबसे ज़्यादा लिखे जाने वाले खिलाड़ी कौन हैं? सबसे ज़्यादा लिखे जाने वाले खिलाड़ी हैं आपके नीरज चोपड़ा। सही जवाब क्या हो जाएगा? Neeraj Chopra. Okay, next question आपके सामने आपको दिया गया है। क्या आपको पता है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, ध्यान दीजिएगा। पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपने पूरे ओवरों में शून्य रन देने वाले पहले गेंदबाज कौन बन गए? पुरुष टी ट्वेंटी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपने पूरे ओवरों में शून्य रन देने वाले पहले गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो इनका नाम है अक्षय कणवाल। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा अक्षय कणवाल। ठीक है ना। देखो पेपर आप लोगों के जो है एक होगा, नब्बे मिनट का पेपर होगा, ठीक है ना। पहले 45 मिनट पर आपका क्या होगा? पहले 45 मिनट पर आप लोगों की मैथ होगी, रीजनिंग होगी, और उसके बाद अगले 45 मिनट में आपको क्या करना होगा? अगले 45 मिनट में आप लोगों को इंग्लिश और जीके करना होगा। अगले 45 मिनट पे आपको क्या करना होगा? इंग्लिश और जीके करना होगा। तो अभी मैं उसी के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ जो आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े ही महत्वपूर्ण हैं, और जिस टाइप से जैसे भी क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में आ रहे हैं मैं बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चंस आप लोगों को पढ़ाऊँगा। तो पीडीएफ अभी ओपन हो रही है। एक बार मेरा आपसे निवेदन है कि सभी लोग क्लास को शेयर कर दीजिए। एक बार मेरा आप लोगों से निवेदन है कि सभी लोग अपनी क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए, जिससे कि आप लोगों की क्लास से सभी लोग यहाँ पर जुड़ सकें। तो मैंने 100 क्वेश्चन अभी और ऐड कर लिए हैं, आप देख सकते हो। अभी हम लोग यहाँ पर लगातार सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन अभी और डिस्कस करेंगे इसी क्लास में। ओके, पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है। क्या क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर देखो, निम्न में से किस राज्य सरकार ने मिशन बुनियाद को आगे बढ़ाने का फैसला लिया है?
दोस्तों, निम्न में से किस राज्य सरकार ने मिशन बुनियादी को आगे बढ़ाने का फैसला किया है? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी होगा ओडिशा। सही जवाब हो जाएगा ओडिशा। तो जिनका भी आंसर ओडिशा आ रहा है बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा ओडिशा होगा। ठीक है, अब देखो आपका अगला सवाल आप लोगों के सामने है, इसको बताइए। हाल ही में निम्न में से कौन सा राज्य व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस को इमरजेंसी रेस्पॉन्स सिस्टम, दोस्तों हाल ही में निम्न में से कौन सा राज्य vehicle location tracking device VLTD को इमरजेंसी रेस्पॉन्स सिस्टम ERSS से जोड़ने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों हिमाचल प्रदेश बिल्कुल सही है। और मैं मेरिट दोनों के मार्क काउंट होंगे या फिर सेकंड पेपर के? मेरिट में केवल सेकंड पेपर के मार्क्स काउंट होंगे, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, नेल्सन मंडेला, नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 18 जुलाई को। नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 18 जुलाई को। विश्व शतरंज दिवस हाल ही में किस दिन मनाया गया? विश्व शतरंज दिवस हाल ही में किस दिन मनाया गया? राइट आंसर हो जाएगा 20 जुलाई। सही जवाब होगा 20 जुलाई। हाल ही में जारी, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? सही जवाब हो जाएगा 87 पर। सर प्लीज़ बता दो डिसेबिलिटी वालों को इंग्लिश और जीके में कितने क्वेश्चन करने होंगे? इंग्लिश और जीके में 50 क्वेश्चन आएंगे, तो डिसेबिलिटी वाले कम से कम 30-35 क्वेश्चन तो आप कर ही सकते हैं ना, कम से कम 30 क्वेश्चन तो करके आना। डिसेबिलिटी वाले जो हैं वो कम से कम 30 क्वेश्चन तो करके आना। बाकी सब लोगों को कम से कम जो है 45 क्वेश्चन करने हैं, आपको कम से कम 35 क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि इससे कम में मेरिट नहीं बनेगी। 30-35 क्वेश्चन करने हैं। बाकी को दोस्तों यहाँ पर 45, क्योंकि स्कोर इसका 90-95 जाता है, 90%, 95% ऐसे जाता है स्कोर।
अब देखो, राष्ट्रीय ध्वज दिवस बताओ कब मनाया जाता है? दोस्तों, राष्ट्रीय ध्वज दिवस कब मनाया जाता है ये आप लोगों को बताना है। राष्ट्रीय ध्वज दिवस सही जवाब हो जाएगा 22 जुलाई। राष्ट्रीय ध्वज दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय ध्वज दिवस मनाया जाता है 22 जुलाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, निम्न में से किसे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का नया सीईओ नियुक्त किया गया? एनएसई का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया? राइट आंसर हो जाएगा आशीष कुमार चौहान। सही जवाब क्या हो जाएगा? आशीष कुमार चौहान। हाल ही में द्रौपदी मुर्मू ने 21 जुलाई 2022 को भारत की कौन से नंबर की राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली? तो भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू। भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं मुर्मू जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। निम्न में से किस दिन केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी ने अपना एक सौ बासठवां आयकर दिवस मनाया है? सीबीडीटी ने अपना एक सौ बासठवां आयकर दिवस कब मनाया है? राइट आंसर हो जाएगा 24 जुलाई। सही जवाब हो जाएगा आपका 24 जुलाई। हाल ही में दिनेश गुणवर्धने ने निम्न में से किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? हाल ही में दिनेश गुणवर्धने निम्न में से किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? श्रीलंका। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा श्रीलंका। तो जिनका भी आंसर आ रहा है श्रीलंका, बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा श्रीलंका होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, चलिए अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। विश्व नाजुक एक्स दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों किस दिन विश्व नाजुक एक्स जागरूकता दिवस मनाया जाता है?
सही जवाब हो जाएगा 22 जुलाई को। जिनका भी आंसर आ रहा है 22 जुलाई, बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर हो जाएगा 22 जुलाई। हाल ही में भारत की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु ने महिला एकल फाइनल में किस देश की वांग झी को हराकर सिंगापुर ओपन 2022 का खिताब जीता है? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, चाइना। तो जिनका भी आंसर आ रहा है चाइना, बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा चाइना। हाल ही में भारत की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु ने महिला एकल फाइनल में, महिला एकल फाइनल में चाइना देश की वांग झी को हराकर सिंगापुर ओपन 2022 का खिताब जीता है। तो जिनका भी आंसर चाइना आ रहा है बिल्कुल राइट है। भारत को 2021 में विदेशों से मनी ऑर्डर के रूप में कितने अरब डॉलर मिले हैं, जिससे वह इस मामले में दुनिया भर में टॉप पर रहा है? भारत को 2021 में विदेशों से मनी ऑर्डर के रूप में कितने अरब डॉलर मिले हैं, जिससे वह इस मामले में दुनिया भर में टॉप पर रहा है? तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 13 का? सत्तासी अरब डॉलर। सही जवाब है सत्तासी अरब डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए, विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? आप देखते होंगे दोस्तों यहाँ पर कुछ लोगों का मस्तिष्क जो है हिल जाता है और वो ऊट पटांग की हरकतें करते हैं, ऊट पटांग बातें करते हैं, उन्हें समझाओ फिर भी वो समझते नहीं हैं। तो उनको जागरूक करने के लिए हम लोग मनाते हैं विश्व मस्तिष्क दिवस। जिनका दिमाग घुटनों में चला गया है तो उनको जगाने के लिए हम लोग मनाते हैं विश्व मस्तिष्क दिवस। और विश्व मस्तिष्क दिवस भी मनाया जाता है 22 जुलाई को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 22 जुलाई। हाँ, ये सब पेपर में आने वाले क्वेश्चन, ये सब पेपर में आने वाले क्वेश्चन है। अरे नालायको पढ़ लो मेरे लाडलो, कुछ लोग पढ़ नहीं रहे हो कतई भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, हाल ही में निम्न में से किसने, हाल ही में निम्न में से किसने भारत के, भारत के पहले यात्री ड्रोन वरुण का अनावरण किया? भूपेंद्र यादव, गजेंद्र सिंह शेखावत, प्रधानमंत्री मोदी, अश्विनी वैष्णव। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मोदी जी ने। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आ जाएगा मोदी जी।
विदेश मंत्री ने कनेक्टिव, कनेक्टिंग थ्रू कल्चर पुस्तक को लॉन्च किया है? दोस्तों विदेश मंत्री कौन से विदेश मंत्री हैं जिन्होंने कनेक्टिंग थ्रू कल्चर पुस्तक को लॉन्च किया है? जिन्होंने दोस्तों यहाँ पर कनेक्टिंग थ्रू पुस्तक को लॉन्च किया है, जिन्होंने यहाँ पर कनेक्टिंग थ्रू पुस्तक को लॉन्च किया है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एस जयशंकर। सही जवाब क्या हो जाएगा? एस जयशंकर। तो जिनका भी आंसर आ रहा है एस जयशंकर बिल्कुल राइट है। हाल ही में इसरो ने तारामंडल में ह्यूमन स्पेस लाइट एक्सपो का उद्घाटन किया है। दोस्तों हाल ही में इसरो ने तारामंडल में ह्यूमन स्पेस लाइट एक्सपो का उद्घाटन किया है। <laughs> चलिए बताइए सही जवाब क्या होगा मेरे लाडलो? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी है जवाहरलाल नेहरू तारामंडल। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू तारामंडल। ठीक है, अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय प्रसारण दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रसारण दिवस कब मनाया जाता है? अगर अब मैंने बोला 22 जुलाई तो तुम लोग जो है शुरू हो जाओगे ना। तो राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जाता है 23 जुलाई को। राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जाता है 23 जुलाई को। राइट आंसर हो जाएगा 23 जुलाई। हाल ही में निम्न में से किस बैंक ने, दोस्तों हाल ही में निम्न में से किस बैंक ने तीन कॉरपोरेटिव बैंक, तीन कॉरपोरेटिव बैंक कर्नाटक के Shri Mallikarjun Patna cooperative bank limited, Maharashtra के नासिक, महाराष्ट्र के नासिक गिरना कोऑपरेटिव बैंक और रायगढ़ सहकारी बैंक, इन सभी पर दोस्तों जुर्माना लगाया है। तो किस बैंक ने लगाया है बताओ? सर ने जो है नाश्ता कर लिया है, ठीक है ना। सर खाना नहीं खाते, सर खाना खाते हैं, ठीक है ना। सर नाश्ता कर चुके हैं, इसलिए आराम से बिल्कुल क्लास कराएंगे, लंबी क्लास होगी, 100 क्वेश्चन अभी और कराएंगे, अभी 100 क्वेश्चन मैं आपको और कराऊंगा। आरबीआई ने, तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों आरबीआई बिल्कुल राइट है। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बिल्कुल राइट है। सही जवाब हो जाएगा आरबीआई। आरबीआई या और कौन है? सही बात है आरबीआई है। अड़सठवें फिल्म, अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में निम्न में से किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया? चलिए बताइए। तो 20 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, ए और बी आपका दोनों, यानी कि अजय देवगन और सूर्य। सही जवाब क्या हो जाएगा? अजय देवगन और सूर्य। तो इनको जो है बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। Next please, T twenty Asia cup, T twenty Asia cup 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? फटाफट से बताइए।
राइट आंसर हो जाएगा यूएई। ओके, संयुक्त अरब अमीरात। तो जिनका भी आंसर आ रहा है संयुक्त अरब अमीरात, बिल्कुल है आपका सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको नहीं, अभी मैंने सेटअप चेंज किया, अनुष्का सिंह सेटअप चेंज किया, इसलिए जो है <clears throat> आज मैं ऐसे ही क्लास आपको करा रहा हूँ। देखो शाम तक कुछ सेटिंग बनती है नहीं बनती है, मैं बताता हूँ आपको। निम्न में से किस राज्य ने मूल बुनकरों के कल्याण के लिए स्वनिर्भर नारी योजना शुरू की है? स्वनिर्भर नारी योजना शुरू की है असम ने। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा असम। तो जिन प्यारे मित्रों का आंसर असम आ रहा है बिल्कुल राइट है। सही जवाब क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा असम। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसलिए बताइए। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, निम्न में से किस उद्योगपति द्वारा, निम्न में से किस उद्योगपति द्वारा समर्पित आकाशा एयर सेवन अगस्त को मुंबई अहमदाबाद रूट से अपनी यात्रा शुरू करेंगे? राइट आंसर हो जाएगा राकेश झुनझुनवाला, राकेश झुनझुनवाला। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। भारत ने चीतों को देश में लाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? भारत ने चीतों को देश में लाने के लिए निम्न में से किस देश के साथ समझौता किया है? राइट आंसर हो जाएगा 24 का बी, नामीबिया। हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स के तीसरे संस्करण में निम्न में से कौन सा राज्य टॉप पर रहा है? सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा 25 क्वेश्चन का बी, कर्नाटक। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका कर्नाटक होगा। हाल ही में शेख मोहम्मद सवा अल सलेम को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया? हाल ही में शेख मोहम्मद सवा अल सलेम को निम्न में से किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है?
राइट आंसर आपका हो जाएगा कुवैत। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा कुवैत, ठीक है ना। तो जिनका भी आंसर कुवैत आ रहा है बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कुवैत हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। अंतर्राष्ट्रीय चंद्रमा दिवस हाल ही में किस दिन मनाया गया? दोस्तों आप सभी को क्या बताना है, आप यहाँ पर देख सकते हो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। अंतर्राष्ट्रीय चंद्रमा दिवस हाल ही में जो है आपका किस दिन मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय चंद्रमा दिवस आपका मनाया गया था। 27 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए होगा। तो जिनका भी आंसर आ रहा है मेरे प्यारे मित्रों, 20 जुलाई बिल्कुल राइट है। परफेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आप लोगों का 20 जुलाई, ठीक है ना। चलो भाई अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, हाल ही में निम्न में से किसने पेमेंट इन चैट फीचर को लॉन्च किया? मेरे प्यारे मित्रों, हाल ही में निम्न में से किसने पेमेंट इन चैट फीचर को लॉन्च किया है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? 28 का बी होगा INSTAGRAM. सही जवाब क्या हो जाएगा? INSTAGRAM, ठीक है। चलो फिलहाल आज अभी इस क्लास में इतना रखते हैं, मैं नेक्स्ट क्लास में आपको स्टैटिक जीके के कराऊंगा। मेरे प्यारे मित्रों, अगली क्लास में मैं आप लोगों को स्टैटिक जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा, तो बने रहिए और देखते रहिए आप लोग आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes को। फिर होगी मुलाकात, रखिएगा अपना ख्याल, तब तक के लिए नमस्कार, जय BSA, जय BSA CLASS, और आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद, वंदे मातरम।